तो 10 मार्च को जैसा कि सब लोग ये अटकलें लगा रहे थे और ये गैस कर रहे थे कि एग्ज़ाम हो जाएगा, और लगभग हर किसी ने ये बना लिया था विचार कि ये एग्ज़ाम हो जाएगा, और इसी के चलते मैंने क्रैश बैच स्टार्ट किया था और वो क्रैश बैच अभी भी चल रहा है। और तो अब सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि बच्चों के बहुत फ़ोन आ रहे हैं कि LT का पेपर कब होगा, क्या होगा, होगा या नहीं होगा, और क्या कोई नया बैच है, या फिर अगर नए बैच हैं तो किस तरीके के हैं, क्या कोई ऑफर है, या फिर आ, हम कितने कोर्स अभी जो है आपके लिए बना रहे हैं या लेके आ रहे हैं। ये सारी चीज़ों की जानकारी के लिए आपको ले चलते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, मैं नागेंद्र आपका फिर से स्वागत करता हूँ Metamorphosis में। और हमेशा जैसे कि क्रैश कोर्स का दबाव था और एग्ज़ाम्स चल रहे हैं यूनिवर्सिटी में, उन चीज़ों का जवाब था, दबाव था, तो बहुत सारी चीज़ें हम नहीं शेयर कर पाए। इस बात का मुझे भी दुख है कि टाइम बहुत कम मिलता है, वक्त बहुत कम है। तो मैं आपके लिए लेके आया हूँ आज कुछ ऐसी ही जानकारियाँ। तो सबसे पहले तो ये सारी जानकारियाँ बताने से पहले मैं एक खुशखबरी फिर से शेयर करना चाहता हूँ। एक नहीं तीन खुशखबरियाँ हैं। देखिए, जब आप मेहनत करते हैं तो मेहनत, लोग सोचते हैं कि भाई वक्त कब होगा, कब होगा एग्ज़ाम, हमारा टाइम जा रहा है, हमने इतना पढ़ लिया, हमने, लेकिन कई लोग ये भी कहते हैं कि मैं इतने टाइम से तैयारी कर रहा हूँ, लेकिन उन सभी को अपने बारे में एक बहुत बढ़िया पॉजिटिव आउटलुक रखना चाहिए कि आपकी मेहनत कभी ज़ाया नहीं जाती। जो आप मेहनत कर रहे हैं वो आपको किसी न किसी तरीके से कब अचानक से परिणाम दे दें, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन भी है अपनी लाइफ में, वो आपको भी नहीं पता। इसीलिए शायद गीता में भी कहा गया है कि तुम कर्म करो और कभी भी ये चिंता मत करो कि फल कब मिलेगा, कैसे मिलेगा। और एक शेर भी है, ये न सोचो, ये न सोचो कि क्या होगा, कुछ न हुआ तो तजुर्बा होगा, कुछ न हुआ तो तजुर्बा होगा। ये तो तजुर्बा है यानी एक्सपीरियंस है, ये आपको परिपक्व बनाता है, ये आपको पकाता है किसी भी चीज के लिए। तो इस बात के लिए आप चिंता न करें पहले तो कि मेरा टाइम चला गया और पेपर नहीं हो रहा है, ये आप अपने लिए एक पॉजिटिव आउटलुक रखें। अब सबसे बड़ा प्रश्न है कि क्या LT का पेपर होगा। तो मेरी ओर से मैं कभी भी कोई वीडियो ऐसे नहीं लाता कि ये आ गया, इसने ये कह दिया, वो कह दिया, क्योंकि जब तक सॉलिड चीजें नहीं है तो मैं नहीं बोलता हूं। तो मेरी ओर से आप 110% मानिए कि LT का पेपर होगा।
और अभी लगातार खबरें आपका इशारा कर रही हैं कि LT का पेपर होने वाला है, लेकिन वो इतनी जल्दी अब नहीं होगा क्योंकि आचार संहिता लग जाएगी। तो इसको एक मौके की तरह लें। जिन्होंने, कुछ लोग ऐसे हैं जो अब शुरू करना चाहते हैं, जिन्होंने शुरू देर में किया, ये उनके लिए एक वरदान की तरह आया है। और जो लोग पहले से कर रहे हैं वो निराश न हो, जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं वो निराश न हो, वो इस बात को सोचें कि उनके लिए एक और अच्छा मौका है कि वो अपने को शार्प कर सकते हैं। तो एक हजार से ज्यादा पोस्ट है और होने वाला है। और साथ ही साथ Lecturer के बारे में बता दूं कि Lecturer का एग्जाम भी होगा। और आपके लिए एक और चीज है मेरे पास कि पॉलिटेक्निक जो Lecturer हैं English के, उनका भी आया हुआ है, या और सब्जेक्ट्स के, तो वो भी आया हुआ है, उनके बारे में भी हमने आपके लिए कुछ सोचा हुआ है। अब रही बात ये कि एग्जाम होगा तो कब होगा, तो मैं आपको बता दूं आपके पास चार पांच महीने से ऊपर अब होंगे, मार्च, अप्रैल, मई, जून, तो जून या जु, जुलाई, जून लास्ट है, जुलाई तक ही होगा जब भी होगा, या हो सकता है कि अगस्त तक भी जाए। तो इसलिए अभी किसी भ्रामक खबरों पे कुछ ध्यान न दें जब तक कि साइट अपना कोई नोटिफिकेशन न दे दें। तो इस बात को दिमाग से निकाल दें कि होगा या नहीं होगा, बस अपना कर्म करें और आपको जरूर फल मिलेगा। अब रही बात खुशखबरी की, तो मैंने यहीं से बात शुरू की थी कि आप जब करते हैं तो कहीं ना कहीं मिलता है। तो एक खुशखबरी है कि जो ई एम आर एस का पेपर होता है उसमें मेरे वहां LT का जो कोर्स कर रहे थे प्रेजेंटली अरविंद जोयाल, तो अरविंद जोयाल ना सिर्फ टीजीटी बल्कि पीजीटी यानी कि डबल सफलता उन्होंने प्राप्त की और दोनों एग्जाम्स को क्रैक किया है। अरविंद जोयाल जी का बहुत बहुत धन्यवाद और उनको बहुत बहुत बधाई। धन्यवाद इसलिए कि अरविंद जोयाल जी जब एक तो जैसे ही रिजल्ट निकला उन्होंने तुरंत मुझे इन्फॉर्म किया और thanks किया, एक ग्रैटिट्यूड दिखाया। और दूसरा ये कि वो जब लौट रहे थे डॉक्यूमेंट जमा करके और अपनी ज्वाइनिंग का लेटर वगैरह उसके लिए जब गए थे, तो उन्होंने चलती ट्रेन में मुझे वीडियो शूट करके भेजा out of his gratitude. I am so thankful to you mister Arvind Joyal, and may God bless you with lot of knowledge and uh, he may may he showers upon you uh, golden moments of life and a lot of knowledge. तो अरविंद जुयाल जी की ये डबल खुशखबरी आपसे शेयर की। जिन लोगों ने मेरे साथ मेहनत की थी, कहीं ना कहीं अगर उनके एक दो नंबर या कुछ परसेंट से रुक रहा था तो बड़े निराश थे। उनमें से जी हाँ दो लोग वेटिंग लिस्ट में मेरे आ चुके हैं और उनका वेटिंग लिस्ट में नाम आके उनका सिलेक्शन हुआ है।
और फिर से हमारी जो है LT के सक्सेस में अभी तक बढ़ोतरी जारी है। तो एक है संजय मेहता जी और दूसरी है बहुत मेहनती, वो भी एक हाउस वाइफ और उनका ये लास्ट चांस था और वो है अंजू यादव। तो इन दोनों लोगों को भी बहुत बहुत बधाई कि हमारे वहाँ अभी भी LT के रिजल्ट्स जुड़ने में लगे हुए हैं। तो ये सब खुशखबरी के साथ अब आपसे मैं आगे की बातें शुरू करना चाहूँगा। तो सबसे पहले हम कौन-कौन से बैच ला रहे हैं, तो मैं जो बैच ला रहा हूं आप नोट कीजिएगा कि मेरे यहाँ लिंक सारे बैचेस के नीचे आएंगे। LT का और Lecturer का एक बैच। LT का हम लोगों की तरह नहीं करते कि LT Lecturer एक साथ पढ़ाएं और धोखाधड़ी नहीं। LT का बैच अलग पढ़ाता हूं और Lecturer का अलग। तो LT का बैच भी आ रहा है 5 मार्च से, Lecturer का बैच भी शुरू हो रहा है। जिन्हें बिल्कुल शुरू से और अंत तक पूरा अच्छी तरीके से करना है वो इसमें जुड़ सकते हैं। और इस बार जो थोड़ा बैच हमारा, जैसे हम 6-7 महीने बढ़िया ड्रिल करके पढ़ाते हैं, तो उसमें क्लासेस 1-2 के अल्टरनेटिव होती हैं, इसमें क्लासेस ज़्यादा होंगी, जिससे कि मैं चाहूँगा कि ये 3-4 महीने में जो है ख़त्म हो और फिर आपको रिवीजन और टेस्ट में झोंका जाए। तो इसमें हमारा टाइम डबल होगा पहले से, एक चीज़ ये, जिससे कि आपका कोर्स भी ख़त्म हो और आपको ग्रिप भी बने अच्छी। उसके अलावा ये तो English की बात रही, Lecturer के Biology के, Political Science के बिल्कुल तैयार हैं और टीचर्स लोग सारे नेट JRF हैं और वो लोग बिल्कुल तैयार हैं। जो Biology के हैं Lecturer के और Political Science वाले, वो तुरंत कांटेक्ट कर सकते हैं, उसका भी लिंक नीचे दिया हुआ है। तीसरी बात, एक खास batch literary terms and movement का, जो कि लोगों के लिए बड़ी दिक्कत है, इसको मैं एक्सक्लूसिवली सिर्फ और कुछ नहीं पढ़ाऊंगा, लिटरेरी मूवमेंट और टर्म्स और एक एक चीज बिल्कुल इसमें कवर होगी पूरे जितने अभी तक लिटरेचर के मूवमेंट। ये नेट वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं, या LT वाले भी कर सकते हैं और Lecturer वाले भी। और इसको बहुत ही बहुत ही आ, कम पैसों में हम पढ़ा रहे हैं। ये सिर्फ इसलिए कि बहुत सारे लोगों के लिटरेरी मूवमेंट्स और आ, जो ये टर्म्स हैं ये अच्छे नहीं होते और इनको हर कोई समझा भी नहीं सकता, क्योंकि इसके अंदर पकड़ के लिए एक लिटरेरी एटीट्यूड बहुत ज़रूरी है जो अंदर तक जाना पड़ता है। हमारे समझने और दूसरे को समझाने में एक बहुत बड़ा अंतर होता है और यही पेडागॉजी और टीचर की जो है पहचान होती है। तो इसके लिए भी आप आ सकते हैं। तीसरी चीज जो है Readymade Courses. Readymade Courses में LT का और रिफाइन होके आ रहा है, Lecturer का भी रिफाइन होके आ रहा है, पेडागॉजी का ऑलरेडी है, वो पूरा सिर्फ 3-4 वीडियोस में बाकी है, वो भी आ जाएगा पूरी तरह रिफाइन होके। एक एक्सक्लूसिवली कई लोग लिटरेचर में बहुत अच्छे हैं, सब चीज़ों में अच्छे हैं, ग्रामर खराब हो जाती है, तो इस बार मैं ग्रामर का भी एक्सक्लूसिव रेडीमेड लेके आ रहा हूँ बहुत कम दामों में। तो तैयार रहिए, शुरू में सबको बहुत कम दामों में मिल जाएगा। 1 से 10 के बीच में सारे कोर्स आपको मिल जाएंगे कम दामों में, शुरुआती डिस्काउंट का फायदा उठा लीजिएगा।
ग्रामर के अलावा अगर कोई ये चाहता है कि मैं पर्टिकुलरली सिर्फ और सिर्फ पेडागोजी का दूं, पेडागोजी का भी अलग है, ग्रामर का भी अलग है, और एक कॉम्बो भी आ रहा है जिसमें LT English literature, ग्रामर और एनसीईआरटी अभी तक हम देते थे, अब एक कॉम्बो भी बनाया है जिसमें पेडागोजी भी दे रहे हैं, वो भी बहुत कम पैसों में होगा। तो ये आप सारे कोर्स इस तरीके से ले सकते हैं। एक स्क्रीनिंग का आ रहा है और एक आ रहा है केवल उत्तराखंड और जीएस का, और एक आ रहा है केवल मैथ्स और रीजनिंग का, तो अलग-अलग तरीके से भी आ रहे हैं। और एक आ रहा है जूलॉजी और बॉटनी का LT के लिए, जो केवल जूलॉजी बॉटनी पढ़ना चाहते हैं, यानी कि साइंस का। तो टोटल बहुत सारे कोर्स पाइपलाइन पे हैं, तो ये सारे आप खरीद सकते हैं। और रही बात कि इन कोर्सेज में क्या है, कुछ लोग मुझसे पूछते रहते हैं सर रेडीमेड क्या है, लाइव क्या है। फिर से बता दूं कि लाइव वो है जिसमें मैं रोज बैठता हूं और एक एक करके चीजों को निपटाता हूं, और रेडीमेड वो है जिसमें आपका पूरा सिलेबस फोल्डर वाइज इकट्ठा मिल जाता है और उसमें आपको सेल्फ स्टडी करनी होती है। दोनों में अंतर कुछ नहीं होता, बड़ा भारी अंतर पैसों का होता है। रेडीमेड आपको बहुत सस्ता मिल जाता है और लाइव थोड़ा महंगा मिलता है, क्योंकि आप जानते हैं वक्त की कीमत है। और तीसरी चीज है कि दोनों में टेस्ट भी बराबर है, बस लाइव में एक ये फायदा है कि आपको लाइफ टाइम वो मिलता है, या पूरा आपको सुविधा कि आपका जब तक एग्जाम ना हो, पूरा कोर्स खत्म होने के बाद भी आप हमसे जुड़े रहते हैं। ये हमारा बहुत सबसे अलग फीचर है। और इस बार LT और Lecturer जो दोनों ले रहे हैं उनके लिए भी बहुत हाई डिस्काउंट है हमारे वहाँ, तो दोनों भी आप ले सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। और अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमसे बात कर सकते हैं, क्योंकि इस दौरान मेरे फ़ोन लगातार बिजी रहेंगे और उठते रहेंगे, तो आप ज़रूर कॉल करके मुझसे पूछ लीजिएगा। और हमारा कोई मैनेजर वगैरह नहीं है, मैं ही कॉल उठाता हूँ और मैं ही सारी बात करता हूँ। अब रही बात कि क्या सर आप मुझे डिस्काउंट देंगे, ऑफ कोर्स अभी आपको डिस्काउंट मिलेगा, और अभी जो खरीद लेता हूँ बाद में नहीं पछताता, क्योंकि बाद में चीजें वो सोचेगा कि अब मैं वो कोर्स भी ले लूं, ये कोर्स भी नहीं, फिर वो ऑफर निकल जाता है। तो अगर आपको LT और Lecturer का कॉम्बो लेना है, जिसमें LT की क्लास अलग होती है और Lecturer की अलग, मिक्स नहीं होता, ये वाला लेना है तो भी आपको इस समय ही ले लेना चाहिए, क्योंकि दोनों को इकट्ठा बहुत सस्ता पड़ जाता है। फिर बाद में आप कहेंगे नहीं बाद में लूंगा, तो फिर वही पड़ेगा। और अगर आपको रेडीमेड लेना, रेडीमेड में भी अभी डिस्काउंट मिलेगा, तो ये आप कर सकते हैं। अब रही बात कि हम कोर्सेज में क्या-क्या देते हैं, कोर्सेज को रिपीट कर दूं क्या-क्या देते हैं। डेली की क्लास, क्लास के बाद रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग के अलावा आपको लाइव इंटरेक्शन का पूरा मौका माइक खोल के, उसके अलावा आपको पूरी तरीके से हर हफ्ते ऑनलाइन टेस्ट हैं जिनका रिजल्ट भी उसी समय आता है। आपकी काउंसलिंग है जिसमें आपको हम बताते हैं, आप पर्सनली फ़ोन करके पूछ सकते हैं कैसे क्या करना है। मेरी स्ट्रेटजी और प्लानिंग है लास्ट की, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, टेन थाउजेंड क्वेश्चंस की पीडीएफ और लगातार छः छः ऑनलाइन टेस्ट रोज के होते हैं लास्ट में। मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अलग मिलते हैं, एक्सपर्ट गाइडेंस मिलता है, वन लाइनर नोट्स मिलते हैं। और इस बार से जो मैं नया बैच ला रहा हूँ इसमें एक चीज़ और रिफाइन कर दी है मैंने कि मैं हैंड रिटन जो मैंने लिखे हैं उन नोट्स को भी आपके सामने ला रहा हूँ और वो भी शेयर किए जाएंगे। तो कुल मिला के ये एक कंप्लीट पैकेज है। रही कि किस बात की विशेषता है हमारे पैकेज में, हमारा, हमारे पैकेज में क्या विशेष है? हमारे पैकेज में विशेष है कि हम पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस राइटर ऐसे सेलेक्ट करके अपना पल्लू नहीं झाड़ते और ये भी नहीं कहते कि भैया इतना ही करो, क्योंकि जब लोक सेवा आयोग ने या आयोग ने कोई भी, क्योंकि जब आयोग ने कोई पे-, आ, सिलेबस दिया है और वो काफ़ी ब्रॉड है, तो हम उसको इन बातों में कह के कि मेरे पास इतने राइटर हैं इतने में से आएगा, ये हम बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपर्टीज नहीं दिखा सकते, क्योंकि वो एक इंटायर English लिटरेचर है। दूसरा, अगर लिटरेचर का एटीट्यूड डेवलप करना है तो मुझे जड़ से स्टेप बाय स्टेप लेके चलना होगा, और यही हमारी खास विशेषता है कि हम सारी चीजें पढ़ाते हैं, इसीलिए हमारे बच्चे एक बार लिटरेचर पढ़ते हैं बस, उसके बाद वो खुद कर सकते हैं और कहीं पढ़ने की जरूरत नहीं। और इसीलिए वो ना सिर्फ LT निकालते हैं, डीएसएस भी निकालते हैं, वो केंद्रीय विद्यालय निकालते हैं, नवोदय निकालते हैं, ईएमआरएस निकालते हैं, उनके सामने फिर कोई वो नहीं है प्रॉब्लम, क्योंकि उन्होंने एटीट्यूड डेवलप कर लिया। तो हमारे वहाँ जीरो से बिल्कुल शुरू किया जाता है, और जो हम ये मान के चलते हैं कि आप लिटरेचर, ग्रामर, एनसीईआरटी सब में जीरो हैं, वहां से ही शुरू करते हैं। ग्रामर में भी खूब ड्रिलिंग की जाती है और स्पेशल चीजें बिल्कुल पिन पॉइंटेड बताई जाती है, खासकर सारे ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट, एरर वाले पोर्शन और मेरी जो वोकेबलरी और फ्रेजेस और ये सब है, इसका जो, आ, दिया जाता है और जो बता, बताने के तरीके हैं वो एक खास पेडागॉजी यूज करके दिए जाते हैं। तो ये सारी चीजें, और जो लोग मुझसे कर रहे हैं उन्हें पता है कि हमारी क्लासेस का माहौल क्या होता है और कितनी इंटरेक्टिव होती हैं और किस तरीके से हम डीप जाते हैं। तो आप लोग सबसे पहले एक तो पॉजिटिव एटीट्यूड बना के रखिए, दूसरा कि आप, अ, अगर आपको कहीं भी कंफ्यूजन है, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो आप मुझसे पूछिए। अगर आपको बैच ज्वाइन करना है तो मेरा विशेष आग्रह है कि टाइम से बैच ज्वाइन कीजिएगा। बहुत देर हो गई आपको कि डिसीजन लेते लेते करें ना करें, क्या करें क्या ना करें, ये कैसी मुश्किल है। तो अब बिल्कुल देर न करें। अब जो है ये लास्ट मौका दिया भगवान ने कि आपका अभी भी आपके पास टाइम है। और जो लोग पुराने लोग हैं, अगर वो बहुत पहले कर चुके हैं और वो चाहते हैं कि नहीं मैं सर से दोबारा पढ़ना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे पास तीन तीन चार चार बार भी लोग आ जाते हैं, तो उनके लिए हाई डिस्काउंट है, बहुत कम पैसों में उन्हें ये कोर्स, ये वाला बैच में एंट्री मिल जाएगी। सो, यही मैं आपको बताने आया था। और अगले वीडियो में मैं आपको जो मुझे भेजी हैं इन्होंने, अरविंद जुयाल जी ने, अंजू यादव ने, वो वीडियो भी शेयर करूंगा और आपको मोटिवेशन ज़रूर मिलेगा कि इन लोगों ने कितनी मेहनत की और ये कैसे आगे बढ़े। तो संजय मेहता जी, अरविंद जुयाल और अंजू मैम को फिर से मेरी ओर से हार्दिक बधाई। और आप सभी लोगों को इस बात के लिए पुनः आग्रह कि ये बधाइयाँ आने वाले टाइम पे मैं आपको भी दूं। इसके लिए आप जल्दी से जल्दी अपना माइंडसेट प्रिपेयर कीजिए और किसी भी तरीके के झांसे या बहलावे में ना आए कि मेरा दोस्त वहाँ चलता है या वो उसका नाम बताता है, वहाँ करता है, ये करता है, या वो सारी चीज़ें इकट्ठे पढ़ा देता है, ये करता है। पहले ये देखो कि आपके करियर को कहीं कुछ पैसों के लिए खेला तो नहीं जा रहा है। बस इस बात की चीज़ें देखिए, इन बात का ध्यान रखिए और आप ज्वाइन कीजिए Metamorphosis, ज़रूर आपको एक ख़ास डिफरेंस फील होगा, ये मेरा आपसे वादा है। तो thank you, have a nice day. और आप फिर से ये मन बनाइए कि Biology और Political Science, English, screening, इन बैचेस में अगर आपने फिर से जुड़ना है तो आपका फिर से स्वागत है। और ये लिंक जो नीचे दिए हैं इसमें जुड़ के तुरंत आप मेरे से सारी इन्फॉर्मेशन लीजिए और रजिस्ट्रेशन कराइए और फी पेमेंट करके आप शुरू कर सकते हैं। और जो Readymade Course लेता है उसको लेना होता है मेरे ऐप से, जो कि Nagendra's Metamorphosis है। और जो लाइव कोर्स लेता है उसे डायरेक्ट मुझसे बात करनी होती है और मुझसे लेना होता है। अगर कोई कंफ्यूजन हो तो डायरेक्ट आप मुझसे पूछ सकते हैं। सो थैंक यू एवरीवन, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और उसमें मैं आपको लेके आऊँगा इन सारे सक्सेसफुल लोगों की मोटिवेशनल स्टोरी और कुछ नए आ, आपके टॉपिक से related video. Thank you, have a nice day.